आईए सुने का रिक्रम हवा महल आज के हवा महल करिक्रम में सुनवा रहे हैं नाटी का इसके लिखक और निर्माता हैं राजेश रेड़ी अनार फली अनार फली अनार फली मेरी समझ में नहीं आता कलीम के उस मामूली सी कनीज में ऐसा क्या मिलता है तुझे जो तू आज नहीं जानते अबा हुजूर के अनार फली क्या चीज है क्या चीज है उसका रंग उसका रूप उसकी अदाएं उसकी नजाकत उसका सब कुछ इतना अलग इतना जादूई है अबा हुजूर के वं है हमें ये सब गिनाने की जरूरत नहीं है शहजादे ये मत भूलो के कभी हम भी जवान थे दो चार फनीजों के चक्कर में हम भी बड़े थे लेकिन इस कदर दिवाने नहीं हो गए थे कि आपकी जरूरते जिस्माली रही होंगी अबा हुजूर लेकिन मेरा इश्क मेरा इ कोनी है का दाड़ी मूंझ है अभी चार दिन हुए नहीं के रूहानी बात ते कर रहा है रूहानी बातों के लिए कोई उम्र नहीं होती अबा ऐसी अपने पुड़े वाथ से बद जबनी करते शरुन नहीं आती तुझे अगर आप बूड़े हैं और मेरे बात है तो मेरी को कच्चा चबाने के लिए तबीयत ही काफी नहीं होती अब बाहुजूर्ण उसके लिए मजबूत 32 की भी जरूरत होती है और खुदा गवाह है कि आपके दात जितने भी बचे हैं यह काम भी आपके बुढ़े हाथों के बसका नहीं है अब बाहुजूर्ण और पिर आप तो जानते ही हैं कि मैं रोज चक्मक दंत-मंजन से दांस साफ करता हूं इतनी आसानी से नहीं तूटने वाले या ला या ला तुही बता अब हम क्या करें अनार्ठली से मेरी शादी करवा दीजिए अबाहुजूर्ण नहीं हर्गेस नहीं किसी इमद पर नहीं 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 सौबार नहीं तो फिर बगावत के लिए तैयार हो जाई है बहुदूर्ट बगावत बगावत की धमकी देता है हमें शेहनशाह को क्या इसलिए पाल पोस्कर बढ़ा किया था तुझे मैं अभी तेरी अमा से शिकायत कर था हूं arius कि मा किया बात है महामली देखो देखो कैसी किसे जबानी कर रहा है तुमहारा सबूत आजी तुम चुप कर बेटे, ये तुम क्या कह रही हो अम्मी जान, अनार फली को भूल जाओ, अपने आप को भूल जाओ, नहीं नहीं, अपनी अम्मी को भूल जाओ, अपनी अबबा को भूल जाओ, ओफो, मेरी तो समझ में नहीं आता, उस कल मुही कनीज में ऐसा क्या मिलता है तुझे जो तू, अम्नी जान मेरी अनार कली को कल मुहिमत कहिए उसका रंग तो बहुत गोरा है और उसके दाद भी गोरे हैं बिल्कुल दूद जैसे ये सल्तनाथ एक मामूली खनीज के दादों की महताज नहीं है बत्तमीज तो फिर सुन लीजे बाश आलम मेरी और अनार फली की महबद भी आपकी सल्तनती महताज नहीं है ये तो क्या कह रहा है बेटे ये एक मामूली कनीज एक नौकरानी के सफिद दाटों की चमक की पीछे शाही तक तो ताज को ठुकरा देगा हाँ अमी जान कई कई बद्बूदार बद्तीसी वाली रानियों के बीच जीने के बजाए एक खुश्बूदार तनीज के आगोश में मरना पसंद करूगा अच्छा अच्छा निकल जा यहां से तेरी किसमत में एक नौकरानी की बाहों में मरना ही लिखा है तो जा मर कोई नहीं रोकेगा तुझे महावली ठीक है बहुदूर अब हमारी मुलाकात जंग के मैदान में होगी चलता हूं अम्मी जान देटा कलीव यह आपने क्या क्या महावली यह आपने क्या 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 ओहाओ घबराव मत कर लोगी माँ थोड़ी देर में भचक भचका कर वापस आ जाएगा वो अब कभी नहीं आएगा महावली वो अब कभी नहीं आएगा वो बड़ा जित्ती है अचार दिन शाही जिन्दगी से दूर रहेगा तो अकल धिकाने आ जाएगी लेकिन वो तो जंग की धमकी दे कर गए है महावली हम उसकी नाबत ही नहीं आने देंगे कल्लो की माँ सुनिया जी इस मामले में आप इसरा खीर बल से सला क्यो नहीं ले लेते है mund की वो मसुखरा The अरे उसे हमने हसने हसाने के लिए रखा है सला के लिए नहीं लेकिन मुझे वो आदमी बहुत काबिल नज़र आता है तो मेरे अलावा हर आधमी काबल नजर आता है, क्योँ आप तो बुरा मांगे महा बली आधा तो तो तुम बात ये ऐसी करती हो मैं तो स्रफ ये कह रहे थी महा बली कि एक बार उसे पोछ लेते है अचा ठीक है ठीक है ठीक है अचा तुम अंगर जाकर रो जो अरे कोई है खीरबल को बुलाओ, सलामालियजा, सलामालियजा, मैं तो बस आई रहा था, आप बात के है और पना, आपका चेहरा कुछ उत्रा हुआ दिखाई दे रहा है, हाँ खीरबल, बहुत परेशान हैं हम हुजूर इस दास के रहते आप परेशान कैसे रह सकने आलम पना अभी लेजिए आपको एकदम तरो ताजा चुटकुला सुनाता हूँ हमने तुम्हें चुटकुला सुनाने के लिए नहीं बुलाया है खीर बल तो फिर इस दास को किस लिए बुलाया है हुजूर कुछ हो कीजिए तुम्हें पता है के कलीम घर छोड़कर भाग गया है कहां बंबई हुजूर अजय दैंखीर बल वो नालायक यहीं है इसी शहर में लेकिन कहीं और हुजूर अनार फली के घर तो नहीं तुम जानते हो उसे उसे को नहीं जानता हुजूर हिश्क की शौक रखने वाला हर इंसान हर चाथ तुम भी नहीं आलमपना वो हो मैं तो सिर्फ खोज खबर रखता हूं लोग तो उसके हुस्ट खास तोर से उसके दातों की चमक की दिवाने है हुजूर अच्छा ऐसी चमक है उसके दातों की जी हाँ अलिजा आप देखेंगे तब बस देखते ही रह जाएंगे हुजूर हम उस चमक को हमेशा हमेशा के लिए मिटा कर रख देंगे उसके दाटों की इसी चमक ने कलीम को बगावक पर आमादा कर दिया है खीर बल अच्छा तब तो काम बहुत आसान है अलीजा वो कैसे हुजूर बस आप अनार फली से कह दीजे कि बल्क हुक्म कर दीजे कि वो चक्मक दंत मंजे से दाट साफ करना छोड़ दे बस उसके दाट खराब हुए मौसे बद्वु आई और अपने शहजादे हुजूर घर वापस वावावावावावावावावावावावावाव क्या रास्ता बताया है हम अभी जाते हैं उस अनार फली के पास हुजूर मैं भी चलूँ आपके साथ नहीं नहीं तुम यही रहो हम अके लिए जाएंगे हाँ जो अनार फली बाश्चाह सलामत आप हाँ अनार फली हम यानि के हम शेहनशाह हम खुद चलकर आई हैं तुम्हारे पास आपने किर तकलीफ की बाश्चाह सलामत आपने हुक्म किया होता यह कनीज खुद हाजिर हो जाती यह नाटा के बाशी छोड़ो अनार फली सीधे सीधे काम की बात करो काम की बात हम इस बुड़ा पे में आपके मूँसे इस तरह की बात अच्छी नहीं लगते जाएंगे ज तो आप हमें खरीदने आए हैं नहीं अनार फली हम तुम्हें खरीदने नहीं अपने आप को बेचने आए हैं एक बुड़ा बाप तुम्हारे कदमों में पूरी सलतनत को निचावर करने आया है अनार फली नहीं आलम पना में अपनी महबत का सौदा नहीं कर सकती है तो सम्ह कान खोल कर सुले कलीम तुझे मरने नहीं देगा और हम तुझे जीने नहीं देंगे इतना ही नहीं अपनी सलतनत की शान के लिए हम अपने हाथों से अपने बेटे को खचाख भी कर सकते हैं खुदा के लिए ऐसा ना कीजिए जहां पना शैजादे पर रहम का एक ही रास्ता है अनारफली वो क्या आलम पना तुम चक्मक दंत मंजन से दांत साफ करना बंद कर दो जी? जी हाँ लेकिन मिने दादों का क्या होगा जहां पना अपने आशिक की जान बचाने के लिए इतनी सी भी कुर्बानी नहीं दे सकती तुम ठीक है प्यारे तलीम के लिए बड़े से बड़े कुर्बानी भी मुझे मन्जूर है लीजिए ये रहा मेरा चक्मक का छोता पैके ये सल्तनात तुमारी इस कुर्बानी को कभी नहीं भूल सकेगी अनार फली कभी नहीं भूल सकेगी शुक्रिया बहुत बहुत शुक्रिया खुदा हाफिज खुदा हाफिज खुदा हाफिज अनार फली, अनार मैं यहाँ हूँ मेरे सरकार अरे यह क्या, आज इस तरह दूर दूर और मुझ छिपाएं क्यों खड़ी हो तुम्हें पता है, तुम्हारे लिए मैं सब कुछ छोड़ कर आया हूँ शाही तक तो ताज भी यह तुम्हें अच्छा नहीं किया कलीब अनू हाँ कलू, मैं अब पहली जैसी अनार फली नहीं रह गई हूँ तुम तो मुझे अब भी वैसी ही लगती हो वही रूप, वही रंग, वही अदाएं अब आ वी जाओ अनार फली मुझे मजबूर मत करो कलीब मजबूरी की ये दीवार हमेशा हमेशा के लिए गिरा दो अनार फली आ जाओ उफ, तुम समझते क्यों नहीं अब मैं तुम्हारे पास आने लाइक नहीं हूं कली क्या कोई और चक्तर चला लिया है तुमने अपनी अनार फली पर भरूसा रखो कली तो फिर चली आओ अनार फली अब ये दूरी बताश नहीं रहती या लाइक आप में क्या करूँ मेरी बाहों में सिमट आओ अनार फली आजाओ आजाओ या खुदा ये क्या तुम्हारे मूंसे इतनी बद्बू क्यों आ रही है तुम बहुते क्यों नहीं ये बद्बू मेरी जान ले लेगी मुझे चकर आ रहा है मैं मैं कहा हूं मैं कहा हूं तुम अपने महल में हो शहजादे मैं यहां कैसे आया कैसे आ गया? अरे इस दुनिया में जैसे सब आते हैं वैसे ही तुम भी आए हो बेटे अबा हुदूर अनार फली के हुसन का जादू अब उतर चुका है अब मैं होश में आ गया हूं अब मैं उस बदमुही अनार फली का मूं तक नहीं देखूँगा बहुत अच्छे शहजादे बहुत अच्छे तो हम जुलैखा से तुम्हारी बात पक्की कर दें आप जहां चाहें जिससे चाहें मेरी बात पक्की कर दीजी अबा हुदूर बस बस एक गुजारिश आप से कि उसके दात उसके दात हम फूब समझते हैं शहजादे इसी लिए तो हमने अपनी होने वाली बहु के लिए एक तोफा लाकर रखा है तोफा हाँ ये देखो चक्मक दंत मंजन अबबो केवा मुबारक हो आलमपना मुबारक हो आओ आओ खीरबल आओ मुबारक बाद तो हमें देनी हैं तुम्हें हुजूर बस आप तो यूई मांगो खीरबल क्या मांगते हो हम आज तुम्हें मू मांगा इनाम देना चाहते हैं हुजूर इनाम मुझे हाँ मांगो हुजूर हाँ हाँ मांगो खीरबल हुजूर किस्सा अनार्फली का अभी आपने ये नाटी का सुनी इसके लेखक और निर्माता थे राजेश रेटी विविद्भाती की इस प्रस्तुती के साथ ही आज का हवा महल समाप्त होता है किस्सा अनार्फली की आपने अनार्फली के साथ है